इक्विटी शेयर मार्केट में कभी भी शॉर्ट टर्म के बेसिस पे लॉन्ग टर्म अजम्पशन मत बनाइए। मतलब दो या तीन दिन के मूवमेंट के बेसिस पे, दो या तीन हफ्तों में क्या हुआ उसके बेसिस पे लॉन्ग टर्म कंक्लूजन बनाना कई बार बैकफायर कर सकता है। दो या तीन दिन मिड कैप नहीं चला, मिड कैप की रैली खत्म। दो या तीन दिन मेटल्स नहीं चले, अब तो मेटल्स की रैली खत्म। दो या तीन दिन बैंकिंग ने आउट परफॉर्म कर दिया, अब तो भागो सारे के सारे बैंक्स ले लो। इस तरीके से इक्विटी शेयर मार्केट में काम नहीं होता। अगर आपके पास एक टाइम टेस्टेड प्रोसेस है उसके ऊपर बने रहिए, आपको सक्सेस मिल जाएगी। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C S, C F P, L L B. अगर अभी तक आपने open for all free Telegram channel join नहीं किया है, सीधा टेलीग्राम पे जाके Invest Aaj For Kal सर्च करिएगा, आपको ये चैनल मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं अनंत का फंडा का पहला पार्ट, जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले इंडेक्स के ऊपर नजर डालते हैं। सेंसेक्स 0.23% पॉजिटिव, निफ्टी 0.22% पॉजिटिव और 16,200 के ऊपर की वापस से हमें एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग मिल चुकी है। बैंक निफ्टी 0.54% नेगेटिव रहा। मिड कैप इंडेक्स एकदम न्यूट्रल क्लोज हुआ, पर फर्स्ट हाफ में काफी ज्यादा नीचे था, सारा का सारा कवर हो गया जैसे ही मिड कैप इंडेक्स के हुए ढाई दिन पूरे। एडवांस डिक्लाइन रेशियो पर नजर डालें तो 560 के ऊपर से एडवांस हुए, जिसके अगेंस्ट 1200 के ऊपर से डिक्लाइन हुए। एसेस तो काफी खराब एडवांस डिक्लाइन रेशियो है, पर फर्स्ट हाफ में इससे भी ज्यादा था, सेकंड हाफ में एक अच्छी रिकवरी हमें देखने को मिली। सेक्टर्स की बात करें तो मेटल्स ने वापस से ढाई दिन बाद बहुत ही बेहतरीन बाउंस दिया। आईटी, एफएमसीजी, इंफ्रा और कंजम्पशन भी अच्छे रहे। जो सेक्टर आज के दिन थोड़े से कमजोर है वो था सबसे पहले तो PSU bank led by SBI, media, realty, private bank और फाइनेंशियल सेक्टर आज के दिन थोड़ा सा कमजोर रहा। जिस समय में वीडियो बना रहे हैं उस समय यूएस फ्यूचर्स हम न्यूट्रल से बोल सकते हैं, आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। विक्स 12.87 पे काफी नीचे, सोच समझ के काम करना जरूरी हो जाता है स्पेशली ऑप्शंस में। अब सबसे पहले निफ्टी के मूवमेंट के ऊपर नजर डालते हैं। ओपनिंग हुई थी गैप अप ओपनिंग 16,288 की। फर्स्ट हाफ में मार्केट थोड़ा सा जिगजैग करता रहा, पर जैसे ही एक्सपायरी का टाइम आया 12 बजे के बाद मार्केट ने नाक की सीध में ऊपर की साइड ले गया, क्योंकि बहुत ज्यादा कॉल्स ट्रैप थे, बहुत ज्यादा पुट बाइंग हो रखी थी, जैसा कि हमने पिछले दो दिन से डिस्कस किया है। उन सबको आज के दिन बिल्कुल ऊपर की तरफ क्लोजिंग करी और पूरा का पूरा ट्रैप करा के छोड़ा। क्लोजिंग हुई है 16,294 पे, हाई बना है 16,349 का, जो वापस एक लाइफ टाइम हाई बन चुका है। ओवरऑल मार्केट की बात करें तो आज भी वापस से ब्रेथ इतनी स्ट्रांग नहीं थी। अब बोला जाए ना, जिस तरीके का मार्केट का माहौल है, कल से या फिर नेक्स्ट वीक से वापस से मार्केट की ब्रेथ इंप्रूव होना स्टार्ट होना चाहिए। This is personally which is expected. अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में, जिसका नाम है व्यूअर्स क्वेरी। सबसे पहला क्वेश्चन आप इधर चेकआउट कर सकते हैं, क्या हमें एल्गो ट्रेडिंग में पढ़ना चाहिए क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है। देखिए, जिस समय मार्केट में रैली चलती ना, आपको मार्केट के हर एक प्रोडक्ट समझ आने लग जाएंगे और हर एक प्रोडक्ट आपको लगेगा कि यार ये भी अच्छा है। पर एल्गो ट्रेडिंग में मैं पर्सनली भी काम कर रहा हूं काफी समय से, हमारे खुद के भी मॉडल्स है। जितना आई हैव रियलाइज्ड इज, अगर आपके पास बहुत ज्यादा कैपिटल नहीं है तो एल्गो ट्रेडिंग मैं होता तो पर्सनली अवॉइड करता। अब सबसे पहले चेकआउट कर लेते हैं सब्सक्रिप्शन को। आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। सबसे पहले हम चेकआउट करते हैं XXARO को।
Retail quota almost 21 time से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हो चुका है। क्यूआईबी भी एक टाइम ऑलमोस्ट बढ़ चुका है। असली क्यूआईबी और एनआईआई कल के दिन में ही पता चलेगा। अगर इस आईपीओ की बात करी जाए और फाइनल डिस्टेंस की बात करी जाए, XXARO एक ऐसा आईपीओ जो ट्रेड टू ट्रेड में लिस्ट होने वाला है, इसीलिए या तो ये सीधा अपर सर्किट पर चलता जाएगा या फिर अगर ऑपरेटर चाहे तो इसे लोअर सर्किट पर भी ले जा सकता है। ये compare to other three IPO one of the सबसे रिस्की आईपीओ है। रिस्क का मतलब ये नहीं है कि इसमें लिस्टिंग गेन नहीं हो सकता, लिस्टिंग गेन हो सकता है पर कंपेरेटिवली रिस्की है, इसीलिए ये आईपीओ सिर्फ और सिर्फ एग्रेसिव इन्वेस्टर्स के लिए बनता है। नेक्स्ट बात करते हैं कृष्णा डायग्नोस्टिक के आईपीओ की। आप ये चेकआउट कर सकते हैं, रिटेल कोटा अगेन 21 टाइम से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हो चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं देवयानी इंटरनेशनल के आईपीओ की। देवयानी इंटरनेशनल का आईपीओ अगेन 22 टाइम से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हो चुका है। जैसा कि आप सभी को पता है, देवयानी इंटरनेशनल और कृष्णा आईपीओ में मैंने पर्सनली अपने हर एक फैमिली मेंबर के नाम से एक एक लॉट में ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है, एक अच्छे लिस्टिंग इनके लिए अप्लाई किया है। फाइनली बात करते हैं WINDLAS के आईपीओ की। आप इसे चेकआउट कर सकते हैं, रिटेल कोटा 13 टाइम्स के आसपास ओवर सब्सक्राइब हुआ है। इसको मैं बोल सकता हूं कि one of the poor IPO है। सबसे बेस्ट दो आईपीओ तो बनते हैं हमारे सामने, कृष्णा का आईपीओ, उसी के साथ साथ देवयानी इंटरनेशनल आईपीओ। उसके बाद अगर मुझे थर्ड रैंकिंग देनी तो थर्ड रैंकिंग आ जाती है WINDLAS की और फोर्थ आती है XXARO की, क्योंकि वो है ट्रेड टू ट्रेड। अपने कैपिटल के हिसाब से डिसीजन लेना बहुत जरूरी होता है। नेक्स्ट वीक भी चार आईपीओ है, उस समय तक मेजॉरिटी चांस ये है कि अभी जो आप आईपीओ में पैसा लगाओगे वो अनब्लॉक नहीं होगा, इसलिए सोच समझ के हमें अप्लाई करना जरूरी हो जाता है। अपने कैपिटल को ध्यान में रखते हुए, अपनी रिस्क एपेटाइट को ध्यान में रखते हुए काम करना जरूरी हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है स्टॉक्स इन फोकस। सबसे पहला स्टॉक जिसे हम टिकट ऐप पे चेकआउट करेंगे, आप इसे चेकआउट कर सकते हैं श्याम मेटलिक। कभी भी ये 425 के लेवल को क्रॉस करता है तो 430 से 440 के लेवल बढ़े ही आराम से आ सकते हैं। 430 पे हम चाहे तो एक बार इसे ट्रेड कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टॉक, ये एक ऐसा स्टॉक है जिसे हम टिकट ऐप पे देखेंगे तो सही, ये एक या दो दिन का स्टॉक नहीं है, ये मिनिमम टू मिनिमम होने वाला है 15 डेज से लेके 1 मंथ के बीच का स्टॉक। आप इधर चेकआउट कर सकते हैं स्टॉक को, नाम है कोफोर्ज। कभी भी ये 4700 के आसपास मिले तो बहुत अच्छा जोन होता है। ये मीडियम टर्म पर्सपेक्टिव के लिए यहां से बात हो रही है, एटलीस्ट 5 टू 7% का मेरा यहां पे टारगेट होने वाला है। अगर अभी तक आपके डीमैट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स और प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस मिल जाएगा, वरना लगी उसूल तो आप ज्वाइन बटन मेंबरशिप भी कंसिडर कर सकते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है general market trend. Number of volume distribution days का काउंट अभी भी 3 है, जनरल मार्केट ट्रेंड अभी भी अप ट्रेंड में है। अब आपने देखा होगा जनरल मार्केट ट्रेंड की इंपॉर्टेंस ऑल थ्रू आउट, जब जब मार्केट ने रैली की है जनरल मार्केट ट्रेंड आपको हमेशा अप ट्रेंड में मिला है। अब चलते हैं फाइनल सेक्शन पे जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारोज मार्केट। सबसे पहले कॉल का हाईएस्ट इंटरेस्ट 16,500, सेकंड हाईएस्ट इंटरेस्ट 16,000 और थर्ड हाईएस्ट इंटरेस्ट 15,800 पे, मेजर रेजिस्टेंस 16,350 से 400 की रेंज है। मार्केट मतलब निफ्टी अपने रेजिस्टेंस जोन के पास है, स्पेशली 16,400 और 500 की रेंज पे अभी भी अच्छी कॉल राइटिंग हो रखी है, इसीलिए मार्केट को वापस से 16,400 और 500 की रेंज को क्रॉस कर पाना इतना आसान नहीं होगा। उसी के साथ साथ पुट के हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट की बात करें तो 15,000, सेकंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 16,000 और थर्ड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 15,800 पे। इमीडिएट सपोर्ट हमें मिलेगा 16,200 से लेके 100 की रेंज। 16,100 एक मेजर मेजर सपोर्ट के जैसे काम करने वाला है। पुट कॉल रेशियो 1.40 के आसपास है, एज सच अभी भी काफी कंफर्टेबल रहने वाला है। अब अगर मार्केट की बात करें ना, कल के लिए सिंपल सा फॉर्मूला है, अगर कोई अच्छा स्टॉक सपोर्ट पे आ रहा है तो उधर हमारे ध्यान होना चाहिए। उसी के साथ साथ कल मेरा ज्यादा ध्यान होगा मिड कैप और स्मॉल कैप की तरफ। निफ्टी और बैंक निफ्टी पे एक बार मैं थोड़ा सा ध्यान हटा दूंगा। मिड कैप और स्मॉल कैप, स्पेशली अगर कोई स्ट्रॉन्ग मिड कैप या स्मॉल कैप है जिसके रिजल्ट्स भी बहुत अच्छा है, उसके ऊपर मेरा पर्सनली स्पेशल फोकस होने वाला है। कल एक ऐसा दिन हो सकता है जहां पे हमें कुछ अच्छे मौके मिल जाए परचेस करने के लिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन क्लिक नहीं किया तो कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस हो जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक happy investing and I will see you very soon.